Good morning students. Student हम चैप्टर नंबर टेन पढ़ रहे थे ना, page number four seven forty seven पे, द स्टोरी ऑफ food. इसमें हमने हाफ चैप्टर पढ़ा था। हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारे food फ्रॉम प्लांट, हमें प्लांट से भोजन मिलता है, पौधों से भोजन मिलता है ना। हमने देखा था कि व्हीट, राइस, मैस, जो हमारे गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, ये सब हमारे अनाज होते हैं। इसके बाद हमने ये देखा था कि हम वेजिटेबल्स जो खाते हैं, किसी का रूट मतलब कि जड़ खाते हैं, किसी का स्टेम यानी कि तना खाते हैं, किसी की लीव्स मतलब पत्तियाँ खाते हैं। ये सारी चीज़ें हमने पढ़ी थी ना। हमने क्या देखा था कि हम कौन से प्लांट का स्टेम खाते हैं या कौन से प्लांट की रूट खाते हैं या कौन से प्लांट की लीव्स खाते हैं। हमने ये देखा था कि जो कैरेट होती है, हमारी गाजर होती है ना, हम उसको कच्चा भी खाते हैं, बना के भी खाते हैं। और हमने देखा था रेडिश, हमारी मूली, मूली भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, इसको भी हम कच्चा भी खाते हैं और बना के भी खाते हैं। तो इन सब चीज़ की हम जो खाते हैं, इनका रूट, रूट मतलब जड़ खाते हैं, किसकी, गाजर की, मूली की, और जो हमारा शलजम होता है ना, उसकी हम क्या खाते हैं, जड़ यानी कि रूट खाते हैं। ये चीज़ हमने पढ़ ली थी। इसके बाद हमने ये भी देखा था इसमें कि कुछ अंडरग्राउंड मतलब कि ज़मीन के अंदर होते हैं पौधे, उन उनकी जो स्टेम यानी कि तना, जो स्टेम होता है ना, वो अंदर होता है। किस किस का स्टेम अंदर होता है, हमने देखा था ऑनियन प्याज का, पोटैटो आलू का, और जिंजर यानी कि अदरक का। तो जो अदरक है, आलू है, प्याज है, इनका हम क्या खाते हैं, स्टेम खाते हैं, है ना, स्टेम। मैं पूछूँगी कि हम स्टेम किसका खाते हैं यानी कि तना किसका खाते हैं, तो आप बोलोगे कि ऑनियन, पोटैटो और जिंजर। अगर मैं पूछूँगी कि हम कौन से प्लांट की लीव्स खाते हैं, तो आप बोलोगे मेथी यानी कि हमारी मेथी और मिंट, मिंट मतलब पुदीना, स्पिनच मतलब पालक, कैबेज पत्ता गोभी है ना, हम इनकी पत्तियाँ खाते हैं। फिर हमने देखा था कुछ कुछ प्लांट के हम फ्रूट्स खाते हैं, कैसे, बनाना, एप्पल, मैंगो, पाइनएप्पल। इसके बाद हमने स्पाइसेस, हमारे मसालों के बारे में देखा था, है ना, जो टर्मरिक होती है कहीं हमें लग जाती है या खून बंद नहीं होता तो हम हल्दी को लगा सकते हैं। हम रेड चिली का यूज़ करते हैं खाने में, इसको स्पाइसेस तीखा बनाने के लिए हम काली मिर्ची का यूज़ करते हैं। हमने ये भी देखा था कि हम ऑयल, ऑयल यानी कि तेल, तेल निकालने के लिए तेल किन से बनता है, ये चीज़ हमने देखी थी। ग्राउंड नट यानी कि हमारी मूंगफली हो गई, मस्टर्ड हमारे सरसों हो गए, सनफ्लावर सूर्यमुखी हो गए, और कोकोनट मतलब कि नारियल का तेल, इन सब चीज़ों से नारियल निकलता है। फिर हमने मेडिसिनल प्लांट भी देखे थे ना, जो नीम होती है, तुलसी होता है और धतूरा होता है, ये हमारे मेडिसिनल प्लांट होते हैं। अब आगे हम आज पढ़ते हैं, ठीक है।
Food preparation at home जो खाना होता है ना, वो घर पे कैसे बनता है? प्रिपरेशन मतलब तैयार करना, ठीक है? तैयारी। हम कहते हैं ना एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर ली, यानी कि एग्ज़ाम की तैयारी कर ली। प्रिपरेशन मतलब तैयारी। होम मतलब घर और food का मीनिंग होता है खाना। My parents go to the market to buy cereals fruit and vegetables my मतलब मेरा, मेरे पेरेंट्स मतलब पापा, मम्मी, माता पिता को हम क्या कहते हैं? Parents go to the market go to the market यानी कि गो का मतलब होता है जाना, मार्केट का मतलब होता है बाज़ार। बाज़ार जाते हैं, क्या लाते हैं? सेरेलैक्स। सेरेलैक्स मतलब अनाज। कौन कौन से अनाज? अनाज में क्या हो गया? हमारे गेहूँ, चावल, मक्का, ज्वार, बाजरा, है ना? फ्रूट्स। फ्रूट्स मतलब फल। वेजिटेबल्स वेजिटेबल्स में सब्ज़ियाँ। मेरे जो माता पिता है, वो बाज़ार जाते हैं और अनाज लाते हैं, फल लाते हैं और सब्ज़ियाँ लाते हैं। My mother prepare breakfast, lunch and dinner. मेरी जो मम्मी है, वो प्रिपेयर मतलब बनाती है, तैयार करती है। ब्रेकफास्ट मतलब सुबह का नाश्ता, लंच का मतलब होता है दोपहर का खाना और डिनर मतलब रात का भोजन, रात का खाना। फॉर the family, for मतलब के लिए, फैमिली का मतलब होता है परिवार के लिए। मेरी जो मम्मी है वो हमारे लिए, फैमिली के लिए सुबह का नाश्ता, दोपहर का खाना, रात का खाना ये बनाती है, तैयार करती है। कौन? मेरी मम्मा। Sometimes my father and I help her in the cooking food. किसी समय मेरे पापा और मैं भी मेरी मम्मा की मदद करते हैं। कुकिंग मतलब बनाने में, पकाने में, खाना पकाने में। My father washes and cuts vegetables. मेरे जो पापा है ना, वो सब्जियों को धोते हैं। वॉशेस मतलब धोना और सब्जियों को कट कट करते मतलब काटना है ना। कट्स वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स मतलब सब्जियाँ। My mother does most of the household work. Household मतलब घरेलू, वर्क मतलब काम। मेरी मम्मी ज़्यादातर क्या करती है? घरेलू काम करती है ना। She cooks food for the family. वो सब परिवार के लिए खाना बनाती है। कुक्स मतलब बनाना, पकाना। food, food मतलब खाना। फॉर मतलब के लिए और फैमिली का मीनिंग होता है परिवार। मेरी मम्मी है ना, वो परिवार के लिए खाना बनाती है ना। She washes clothes for the family. She मतलब वह, वॉशेस का मतलब होता है धोती है। क्लोथ्स मतलब कपड़े, फैमिली मतलब परिवार के। वो परिवार के जितने भी लोग होते हैं वो सब नहाते हैं, कपड़े चेंज करते हैं, उनके कपड़े क्या करती है मम्मा? धोती है, मदर धोती है। She clean the utensil after the meals. देखो क्लीन मतलब होता है साफ करना, यूटेंसिल्स का मतलब होता है बर्तन, है ना। यूटेंसिल्स मतलब क्या होता है? बर्तन। आफ्टर, आफ्टर मतलब बाद में। Our meals, meals मतलब खाने के बाद, हमारे खाने के बाद हमारी मम्मा क्या करती है? बर्तनों को साफ करती है। आपने भी देखा होगा, आपके घर में भी आपकी मम्मा सबके लिए खाना बनाती है, है ना। कपड़े भी धोते हैं, बर्तन भी मांजते हैं, फिर वापस कपड़ों को घड़ी करके रखते भी हैं। In the evening In the evening when my father return from his office we all sit together at the dining table to have our dinner. In the evening, in the evening, in, in का मतलब होता है मैं, इवनिंग का मतलब होता है शाम को, व्हेन, व्हेन का मतलब होता है जब, माय मतलब मेरे, फादर मतलब पापा, रिटर्न मतलब वापस आते हैं, फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है से, हिज, हिज मतलब उनके, ऑफिस, ऑफिस से, कार्यालय से, वी का मतलब होता है हम, ऑल का मतलब होता है सब, हम सब, सिट, सिट मतलब बैठना, बैठते हैं, टुगेदर, टुगेदर मतलब साथ में, एट द डाइनिंग टेबल मतलब कि डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं, टेब, टू हैव our dinner हमारे खाने के लिए, रात के भोजन के लिए, है ना। जब मेरे पापा शाम को घर आते हैं उनके ऑफिस से तो हम सब साथ में बैठते हैं डाइनिंग टेबल पर और खाना खाते हैं। बैलेंस डाइट, अब देखो बैलेंस्ड डाइट का मतलब होता है संतुलित भोजन, संतुलित आहार। संतुलित आहार कैसा बेटा, जिसमें दाल, चावल, रोटी, सब्जी, दूध, फल, सलाद, ये सारी चीज़ें होती है ना, उसे हम कहते हैं बैलेंस डाइट, संतुलित आहार। जो बच्चे बैलेंस डाइट नहीं खाते हैं ना, जैसे कि कोई, कोई बच्चे फ्रूट्स नहीं खाते हैं, जो फ्रूट्स होते हैं उनसे हमें विटामिन मिलते हैं ना, विटामिन सी और ये हमें फ्रूट्स खाने से मिलते हैं, फल खाने से मिलते हैं। कोई बच्चे दूध नहीं पीते हैं तो दूध पीने दूध नहीं पीने से उनको कैल्शियम की कमी हो जाती है। कोई बच्चे सब्जी नहीं खाते हैं, कोई रोटी खाते हैं, सेव से खाते हैं, अचार से खाते हैं ना, तो उन्हें भी प्रॉपर न्यूट्रिशंस नहीं मिलता है, तो उनकी जो बॉडी है ना वो ग्रोथ नहीं कर पाती, उनका शरीर है ना वो बढ़ नहीं पाता है, छोटे से रह जाते हैं वो, उनका माइंड भी नहीं चलता है पढ़ने में, है ना। इसलिए हमें सब्जी डेली खाना है, दाल चावल भी खाना है, रोटी भी खाना है, दूध भी पीना है, जितने भी फल है ना, जो भी फल हमारे घर आते हैं, चाहे वो एप्पल हो गया, मैंगो हो गया, बनाना हो गया, ऑरेंज हो गया, ग्रेप्स हो गया, पाइनएप्पल हो गया, जो भी फ्रूट्स मिले वो सब खाना है। We must eat chapati, rice, pulse, fruits and vegetables. हमें दाल, चावल, रोटी, सब्जी, सब चीज़ें क्या करना है, खाना चाहिए, है ना। We must drink a glass of milk every day. देखो वी का मतलब होता है हम, मस्ट मतलब जरूर चाहिए, है ना, शुड का मतलब भी होता है चाहिए, पर मस्ट का जरूर चाहिए। ड्रिंक मतलब पीना, ग्लास जो हम पीते हैं ग्लास से, मिल्क ऑफ वाटर, एक ग्लास दूध हमें डेली पीना चाहिए, है ना। The diet that has all types of healthy food in the right amount is called a balanced diet. देखो ऐसी डाइट, ऐसा भोजन, ऐसा आहार that has all type of healthy food, जिसमें सारे तरह के हेल्दी स्वस्थ रखने वाले खाने हो, in in right amount, proper quantity में, मतलब जितना चाहिए ना उतना ही वो प्रॉपर क्वांटिटी में वो सारी चीज़ें उसमें उपस्थित हो, is called balance diet.
In simple language we can say हम हमारी सरल भाषा में कह सकते हैं कि जो हम खाना खाते हैं ना, उसमें हमें दाल, चावल, रोटी, सब्ज़ी, जितने भी प्रोटीन है विटामिन है मिनरल्स है, हमारा फल है, दूध है, सारी चीज़ें उसके अंदर होना चाहिए। लेकिन कितनी, जितनी हमारे शरीर को ज़रूरत है ना, उस, उतनी क्वांटिटी में, उतनी मात्रा में ही वो सारी चीज़ें हम खाएँ और हम लें तो वो होती है बैलेंस डाइट। जैसे कि एक थाली में अब सपोज़ कि हम दो रोटी खाते हैं ना, और हमने चार रोटी ले ली, कितनी ले ली? चार रोटी ले ली, एक कटोरी सब्ज़ी, दाल, चावल और हमने दूध वगैरह सब ले लिया। लेकिन अगर हम दो रोटी खाते हैं, हमने चार रोटी ले ली, एक कटोरी सब्ज़ी खाते हैं, हमने इतनी सब्ज़ी ले ली, तो हमें वॉमिट हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, तो वो बैलेंस डाइट नहीं है। सब कुछ खाना है लेकिन लिमिटेड में खाना, जितना हम खा सके। ऐसा नहीं कि हमें खाते ही जाना है, खाते ही जाना है। दूध हमें एक गिलास पीना है तो ऐसा नहीं कि हमने चार गिलास दूध ही पी लिया, फिर तो हम उल्टी कर देंगे, है ना। तो बैलेंस डाइट का मतलब क्या होता है कि प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन जो भी हो हम वो खाएं, लेकिन एक प्रॉपर क्वांटिटी में खाएं, ठीक है। Milk is a complete food for a newborn baby. देखो जो दूध होता है ना, जो बच्चे जन्म लेते हैं ना, छोटे होते हैं, आपने देखा होगा आपके छोटे भाई बहन वो सिर्फ दूध ही पीते हैं ना, तो जो दूध होता है ना उसमें सारे प्रोटीन्स, मिनरल्स, विटामिन सब कुछ होता है, तो उनको मिल जाता है, वो कंप्लीट होता है, पूरा एक तरह से आहार होता है। Growing children need a lot of body building food like milk, pulse, egg and flesh. देखो जो छोटे बच्चे हैं ना, जो बढ़ रहे हैं, बढ़ने वाले बच्चे हैं, उन अभी आप जैसे कि आप अभी थर्ड क्लास में, फोर्थ, फिफ्थ क्लास में जाओगे तो आपकी एज बढ़ने वाली है ना, तो आपको दूध पीना है, दाल खानी है, अंडे खाने हैं, मांस खाना है, है ना, नॉनवेज चीज़ें खानी है। A labour working hard need more energy giving food that a person working in office. देखो लेबर मतलब जो मजदूर होते हैं ना, वो किसी तगाई तोकते हैं, ऊपर से नीचे तक सामान लेकर ले जाते हैं, उनको बहुत मेहनत का काम हो जाता है ना, तो उनको नीड मतलब ज़रूरत होती है, मोर एनर्जी, ज़्यादा एनर्जी ज़रूरत होती है। किससे? जिसकी जो पर्सन ऑफिस में काम कर, ऑफिस में इतनी मेहनत नहीं होती, बैठ के काम करते हैं, जो ऑफिस में काम करते हैं ना, उनसे ज़्यादा ज़रूरत किनको होती है? जो मजदूर लोग काम करते हैं, ठीक है। अब इसका बचाव पार्ट।